हेलो, गुड मॉर्निंग, जोहार, मैं संजय और आप देख रहे हैं news jharkhand. चलिए जानते हैं आज के मुख्य 25 बड़ी खबरों को। पहली बड़ी खबर की बात करें तो झारखंड में अप्रैल में हो सकता है पंचायत चुनाव, हेमंत सरकार ने दिखाई हरी झंडी। झारखंड में त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव को लेकर हेमंत सरकार ने स्वीकृति दे दी है। राज्य में पंचायत चुनाव कराने को लेकर लगातार मांग उठ रही थी। दिसंबर 2020 में कार्यकाल पूर्ण होने के बाद से पंचायत चुनाव को कोरोना संक्रमण का हवाला देते हुए टाला जा रहा था। गुरुवार को झारखंड मंत्रालय में हेमंत सोरेन की सरकार ने 35 प्रस्ताव पर मुहर लगाते हुए पंचायत चुनाव को भी हरी झंडी दे दी है। राज्य में करीब 4400 पंचायतों में अब अप्रैल माह में चुनाव होने की संभावना जताई जा रही है। कैबिनेट की बैठक में एक और प्रस्ताव में 400 यूनिट बिजली खपत करने वाले उपभोक्ताओं को सब्सिडी का लाभ नहीं दिए जाने का निर्णय लिया गया है। इससे बिजली विभाग को प्रतिवर्ष 210 करोड़ रुपए का बचत होने का अनुमान है। वहीं झारखंड में सौर ऊर्जा नीति को मंजूरी दे दी गई है। अगले पांच साल में सौर ऊर्जा नीति के तहत 4000 मेगावाट बिजली उत्पादन का लक्ष्य रखा गया है। इसके लिए राज्य में सौर ऊर्जा पार्क बनाने की भी योजना है। इसके अलावा झारखंड के 334 थानों में सीसीटीवी कैमरे से लैस करने का भी निर्णय राज्य सरकार ने लिया है। इसके लिए 78 करोड़ रुपए की स्वीकृति राज्य सरकार ने दे दी है। कैबिनेट की बैठक में झारखंड राज्य कृषि उपज विपणन विधेयक और एसटी एससी को जो है परिणामी वरीयता के आधार पर प्रोन्नति देने के लिए विधेयक को मंजूरी दी गई है। बजट सत्र में यह विधेयक सदन के पटल पे लाए जाएंगे। अगली बड़ी खबर की बात तो jharkhand vidhansabh का बजट सत्र आज से, बजट 3 मार्च को होगा पेश। सदन को सुचारू रूप से चलाने की स्पीकर की अपील। jharkhand vidhansabh का बजट सत्र शुक्रवार यानी आज 25 फरवरी से शुरू हो रहा है। आगामी 25 मार्च तक चलने वाले इस सत्र में 17 कार्य दिवस होंगे। वहीं आगामी 3 मार्च को राज्य का बजट वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव पेश करेंगे। इस सत्र के सफल संचालन को लेकर विधानसभा अध्यक्ष रविंद्रनाथ महतो ने गुरुवार को पार्टी विधायक दल की बैठक बुलाई। इस बैठक में सत्र को सुचारू रूप से चलाने पर विचार हुई है। वहीं स्पीकर ने पक्ष विपक्ष से सदन के समय का सदुपयोग करने का आग्रह भी किया है। इस मौके पर सीएम हेमंत सोरेन भी मौजूद थे। अगली बड़ी खबर की बात करें तो झारखंड में बदला मौसम का मिजाज, कई इलाकों में बारिश के साथ गिरे ओले, आंधी में उखड़े पेड़। झारखंड में गुरुवार को अचानक मौसम के तेवर बदल गए। दोपहर बाद से फिर एक बार मौसम में काफी बदलाव देखने को मिला है। राज्य के उत्तरी भाग में गढ़वा से लेकर गिरिडीह और मध्य भाग के रांची, खूंटी, गुमला, रामगढ़, हजारीबाग, कोडरमा, बोकारो, धनबाद और गिरिडीह में आसमान में बादल छाए रहे। इन इलाकों में साथ ही मेघागर्जन और बारिश भी हुई है। हजारीबाग में जहां तेज हवाओं के साथ बारिश हुई है, वहीं पलामू प्रमंडल के कई जिलों में ओले भी गिरे हैं। हजारीबाग में एक विशालकाय पेड़ गिर जाने से उसके नीचे कई मोटरसाइकिल और एक रिक्शा दब गई है। हालांकि अब तक किसी के हताहत होने की सूचना नहीं है।
बिहार से सटे कई इलाकों में भारी बारिश हुई है। वहीं मौसम पूर्वानुमान में आज 25 फरवरी को भी झारखंड के मध्य भाग, दक्षिणी और उत्तर पूर्वी भाग में कई जगहों पर मेघागर्जन और ओलावृष्टि और बारिश होने की संभावना जताई गई है। वहीं 26 फरवरी को भी कोल्हान और संताल परगना प्रमंडल के विभिन्न इलाकों में बारिश होने की संभावना जताई गई है। अगली बड़ी खबर की बात तो झारखंड के जामताड़ा में नाव पलटने से हादसा, सोलह लोग के पानी में डूबने की आशंका, चार को जिंदा निकाला गया। झारखंड के जामताड़ा जिले में बड़ा हादसा हुआ है। बराकार नदी में नाव पलटने से सोलह से ज्यादा लोग डूब गए हैं। अब तक पानी के अंदर से चार लोग को जिंदा निकाला गया है। हादसा धनबाद जिले के बारबेंदिया और जामताड़ा जिले के वीरगांव श्यामपुर घाट के बीच हुआ है। नाव पर सवार लोग निरसा से जामताड़ा की ओर जा रहे थे। नाव पर लोग करीब आठ बाइक लेकर सवार थे। पुलिस प्रशासन राहत एवं बचाव अभियान चला रही है। गुरुवार की देर शाम जामताड़ा धनबाद सीमा पर स्थित बरबेंदिया पुल के पास नौका डूबने से 16 लोग के लापता होने की खबर है। हालांकि देर रात तक इस हादसे में डूबे किसी भी व्यक्ति का शव बरामद नहीं हो सका है। स्थानीय लोगों के अनुसार इस हादसे में डूबने वालों की संख्या और बढ़ सकती है। नौका पर ज्यादातर जामताड़ा जिले के रहने वाले लोग सवार थे। नाव पलटने के लिए आंधी पानी को कारण बताया जा रहा है। अगली बड़ी खबर की बात करें तो लोहरदगा में सुरक्षा अधिकारियों की हाई लेवल मीटिंग में फैसला, नक्सलियों के खिलाफ जारी रहेगा सर्च ऑपरेशन, नेटवर्क को मजबूत बनाने पर जोर। लोहरदगा व लातेहार के सीमावर्ती इलाके में सक्रिय नक्सलियों के खिलाफ सुरक्षा बलों का सर्च ऑपरेशन जारी रहेगा। सुरक्षा बल इलाके में अपना नेटवर्क और मजबूत करेंगे। गुरुवार को लोहरदगा में हुई झारखंड पुलिस व सीआरपीएफ के उच्च अधिकारियों की हाई लेवल मीटिंग में यह फैसला किया गया है। जिले के सुदूरवर्ती जंगली पहाड़ी इलाकों में विगत 8 फरवरी से 22 फरवरी तक चले ऑपरेशन डबल बुल की सफलता के बाद सुरक्षा बलों में भारी उत्साह है। लिहाजा भाकपा माओवादी उग्रवादियों के खिलाफ लगातार अलग अलग ऑपरेशन जारी रखने का निर्णय किया गया है। खबरों में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दे, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। चलिए बढ़ते हैं खबरों की ओर। अगली बड़ी खबर की बात तो लालू यादव ने खटखटाया झारखंड हाईकोर्ट का दरवाजा। चारा घोटाले से जुड़े डोरंडा कोषागार मामले में सीबीआई की अदालत के फैसले को चुनौती, मांगी जमानत। चारा घोटाले मामले में सजायाफ्ता लालू प्रसाद यादव ने झारखंड हाईकोर्ट का दरवाजा खटखटाया है। लालू प्रसाद यादव ने उच्च न्यायालय में याचिका दाखिल कर सीबीआई की विशेष अदालत की ओर से सुनाए गए फैसले को चुनौती दी है। सीबीआई की कोर्ट ने गत 21 फरवरी को डोरंडा कोषागार से हुई करीब एक सौ उनचालीस दशमलव पैंतीस करोड़ रुपए की निकासी के मामले में लालू यादव को पांच वर्ष की कैद तथा 60 लाख रुपए के जुर्माने की सजा सुनाई थी। अपनी याचिका में कोर्ट के फैसले को चुनौती देने के साथ साथ आरजेडी सुप्रीमो ने जमानत की मांग की है। इसमें उन्होंने सजा की आधी अवधि पूरी होने के साथ साथ बढ़ती उम्र और सत्रह बीमारियों से ग्रसित होने का हवाला दिया है। अगली बड़ी खबर की बात तो हजारीबाग में बारिश से गिरे पेड़, टूटे 18 बिजली के पोल, गिरा ट्रांसफार्मर।
गुरुवार की दोपहर को तेज हवा के साथ अचानक आई बारिश के कारण हजारीबाग जिले की बिजली व्यवस्था चरमरा गई है। कई स्थानों पर बिजली के पोल गिर गए हैं, कई स्थानों पर बिजली का तार टूट गया है। साथ ही शहर के विवेकानंद स्कूल के पास आम का पेड़ गिरने से ट्रांसफार्मर गिर गया है। तेज हवा और बारिश के कारण हुए नुकसान को लेकर कार्यपालक विद्युत अभियंता राकेश कुमार सिंह ने बताया है कि क्षेत्र में बिजली के 18 पोल गिर गए हैं। इसमें कटकमसांडी, सिलवार और शहर के कई स्थान शामिल हैं। शहर के दीपूगढ़ा कॉलोनी, नीलांबर, पीताम्बर चौक, सिंघानी के पास जंगल में और कन्हरी के पास पेड़ गिरने के कारण बिजली के पोल व तार को जो है काफ़ी नुकसान हुआ है। हालांकि बारिश के थमने के बाद विभाग के कर्मी तत्परता से बिजली बहाल करने में जुट गए, जिसका नतीजा हुआ कि दो घंटे के बाद जो है शहरी क्षेत्र के आधे फीडरों में बिजली आपूर्ति बहाल कर दी गई, जबकि बाकी के फीडरों में बिजली आपूर्ति बहाल करने के लिए विभाग के कर्मी लगे हुए थे। अगली बड़ी खबर की बात तो रामगढ़ में बड़ा हादसा, बरकाकाना के पास गड्ढे में डूबने से तीन बच्चों की मौत, गांव में पसरा मातम। रामगढ़ जिले में बड़ा हादसा हुआ है। बरकाकाना ओपी क्षेत्र के उरलंगू में बुधवार की देर शाम पानी भरे एक छोटे से गड्ढे में डूबकर तीन बच्चों की मौत हो गई है। इसमें एक लड़का और दो लड़कियां हैं। इसकी पहचान सुजल उरांव छह वर्षीय, शैली लकड़ा नौ वर्षीय व कृति कुमारी आठ वर्षीय के रूप में की गई है। मामले की सूचना पाकर पुलिस की टीम मौके पर पहुंची, शवों को अपने कब्जे में लेकर घटना की जांच शुरू कर दी है। बताया जा रहा है कि उरलंगू गांव निवासी अश्वनी उरांव के दो बच्चे तथा कालीचरण की बेटी बुधवार की शाम लगभग तीन बजे घर से बाहर खेलने निकले थे। काफी देर बाद बच्चे वापस नहीं लौटे तो परिजनों ने इसकी तलाश शुरू की। इस दौरान रेलवे लाइन के समीप एक छोटे पानी भरे गड्ढे के बाहर बच्चों की चप्पल और कपड़ा मिले। गड्ढे की जो है तलाशी के दौरान तीनों बच्चों के शव बरामद हो गए हैं। घटना के बाद उरलंगू गांव में मातम पसर गया है। परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है। अगली बड़ी खबर की बात करें तो झारखंड में पुरानी पेंशन योजना लागू करने की मांग हुई तेज। कर्मचारी संघ ने सीएम हेमंत सोरेन से की मुलाकात। झारखंड सरकार पर भी पुरानी पेंशन योजना लागू करने का दबाव बढ़ गया है। दिसंबर 2004 के बाद सरकारी कर्मचारियों के लिए पूर्व से लागू सुनिश्चित पुरानी पेंशन योजना को समाप्त कर शेयर बाजार आधारित नई पेंशन योजना लागू कर दी गई। राज्य के कर्मचारी संगठनों ने गुरुवार को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से मिलकर राजस्थान सरकार की तरह झारखंड में भी पुरानी पेंशन योजना लागू करने की मांग की है। बता दें कि हाल में ही राजस्थान सरकार ने अपने कर्मचारियों के लिए पुरानी पेंशन योजना को लागू कर दिया है। राजस्थान सरकार के फैसले के बाद झारखंड के कर्मचारी संगठन भी उत्साह की जो है लहर है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से गुरुवार को कांके रोड रांची स्थित मुख्यमंत्री आवासीय कार्यालय में पुरानी पेंशन जो है बहाली की मांग कर रहे हैं। सरकारी कर्मचारी संघ के एक प्रतिनिधिमंडल ने मुलाकात की। सरकारी कर्मचारी संघ के सदस्यों ने मुख्यमंत्री के समक्ष कहा है कि वर्तमान सरकार से उन्हें काफी उम्मीद है। अगली बड़ी खबर की बात करें तो धनबाद में कई पदों पर निकली भर्तियां, नोटिस हुआ जारी। झारखंड के धनबाद में अगर आप नौकरी करना चाहते हैं तो आपके लिए अच्छी खबर है, क्योंकि भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान धनबाद ने कई पदों पर भर्तियां निकाली है। इसके लिए आधिकारिक वेबसाइट पर नोटिस भी जारी किया गया है। इच्छुक उम्मीदवार प्रकाशित नोटिफिकेशन को पढ़ें और अपनी योग्यता के अनुसार फटाफट आवेदन करें। भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान धनबाद ने टेक्निकल ऑफिसर के पदों पर भर्ती को लेकर युवाओं से आवेदन मांगे हैं। इन पदों पर आवेदन करने के लिए उम्मीदवारों की योग्यता बीटेक, बीई, एमई, एमटेक आदि निर्धारित किया गया है। आप अधिक जानकारी के लिए और आवेदन करने के लिए W W W dot I I T I S M dot A C dot I N पर जा सकते हैं। आवेदन करने की अंतिम तिथि 31 मार्च 2022 है। अगली बड़ी खबर की बात तो आज शुक्रवार से हो रहे बजट सत्र में हंगामे की उम्मीद। विपक्ष ने बनाई सरकार को घेरने की रणनीति, कई मुद्दों पर हो सकता है टकराव। झारखंड विधानसभा का बजट सत्र शुक्रवार से शुरू हो रहा है। सत्र की शुरुआत राज्यपाल रमेश बैस के भाषण से होगी। तकरीबन एक माह तक चलने वाले इस अहम सत्र के दौरान राज्य सरकार इस वित्त वर्ष के लिए तीसरी अनुपूरक विवरणी पेश करने के साथ ही जो वित्त वर्ष 2022-23 का मूल बजट पेश करेगी। अन्य जो है विधायी कार्य भी निपटाए जाएंगे। इस दौरान जनहित के मामलों पर सत्ता पक्ष और विपक्ष में टकराव भी तय माना जा रहा है। आसार इस बात के भी हैं कि विपक्ष राज्यपाल के अभिभाषण के दौरान ही टोका टोकी शुरू कर दे। मुख्य विपक्षी दल भाजपा ने बजट सत्र की रणनीति को अंतिम रूप देने के लिए 27 फरवरी को विधायक दल की बैठक बुलाई है। भाजपा प्रदेश मुख्यालय में होने वाली इस बैठक में पहली बार पार्टी के सांसद भी भाग लेंगे। अगली बड़ी खबर की बात को तो गिरिडीह में पेड़ से लटका युवक युवती का शव बरामद। बेंगाबाद के बंगामा गांव में मिली लाश, पुलिस ने शुरू की जांच। गिरिडीह जिले में गुरुवार को युवक और युवती का शव बरामद किया गया है। मामला बेंगाबाद थाना क्षेत्र के मोतीलेदा पंचायत के बंगामा गांव का है। गांव की आबादी वाले इलाके से करीब 500 मीटर की दूरी पर कचरा फैक्ट्री के पास पेड़ से फंदे के सहारे दोनों की लाश लटक रही थी। इनकी पहचान जो है महुआर छाता निवासी चांदसी पासी के 20 वर्षीय बेटे ज्योति पासी तथा बंगामा निवासी बिजुल रजक की 16 वर्षीय बेटी रोहिणी कुमारी के रूप में की गई है। घटना की सूचना मिलने के बाद पुलिस की टीम मौके पर पहुंची। शव को जो है अपने कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। लड़की के परिजन ने बताया है कि वह बुधवार शाम से गायब थी। काफी पड़ताल करने के बावजूद कहीं कोई जानकारी नहीं मिली। गुरुवार की सुबह युवती की लाश पेड़ से लटकते हुए देखी गई। सूचना मिलने के बाद परिजन मौके पर पहुंचे। इसी बीच घटना की जानकारी जैसे ही आसपास के क्षेत्र में पहुंची, लोगों की भारी भीड़ घटनास्थल पर एकत्रित हो गई। इसके बाद इसकी सूचना बेंगाबाद पुलिस को दी गई। पुलिस फिलहाल इस मामले में कुछ भी कहने से परहेज कर रही है। अगली बड़ी खबर की बात को तो रिम्स के डॉक्टरों ने निदेशक ऑफिस घेरा, तानाशाही का आरोप, इस्तीफा मांगा।
रिम्स द्वारा चिकित्सकों की बहाली के लिए निकाले गए विज्ञापन से रिम्स के डॉक्टर नाराज हैं और विरोध कर रहे हैं। चिकित्सकों का कहना है कि इसमें पूर्व से कार्यरत डॉक्टरों की अनदेखी की गई है, क्योंकि उनकी पदोन्नति कई साल से लंबित है। दूसरी तरफ अभी जो वैकेंसी निकाली गई है वह एसोसिएट प्रोफेसर और प्रोफेसर के पद के लिए निकाली गई है, यानी जो डॉक्टर पिछले 16 से 17 सालों से रिम्स में अपना योगदान दे रहे हैं वे असिस्टेंट प्रोफेसर ही रह जाएंगे, जबकि नई ज्वाइनिंग वाले डॉक्टर उनके सीनियर के रूप में एसोसिएट प्रोफेसर और प्रोफेसर बन जाएंगे। रिम्स के डॉक्टर इसी बात का विरोध कर रिम्स डायरेक्टर के आवास का घेराव कर रहे हैं और उनका जो है इस्तीफा मांग रहे हैं। डॉक्टरों की मांग है कि पहले उनकी पदोन्नति की जाए और फिर बचे हुए पद पर जूनियर लेवल यानी एसोसिएट प्रोफेसर के पोस्ट पर वैकेंसी निकाली जाए। हालांकि रिम्स के डायरेक्टर डॉक्टर कामेश्वर प्रसाद का कहना है कि वैकेंसी नियमों के अनुसार ही निकाली गई है। यदि रिम्स के डॉक्टर मुझसे खुश नहीं हैं तो मैं डायरेक्टर के पद से इस्तीफा देने को तैयार हूं। अगली बड़ी खबर की बात तो ओबीसी मोर्चा की मांग, महाराष्ट्र, एमपी व छत्तीसगढ़ की तरह पंचायत चुनाव में ओबीसी आरक्षण लागू करे सरकार। झारखंड में पंचायत चुनाव में ओबीसी आरक्षण लागू करने की मांग को लेकर राष्ट्रीय ओबीसी मोर्चा ने गुरुवार को एक दिवसीय उपवास किया। मोर्चा का कहना है कि जिस तरह महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश व छत्तीसगढ़ की सरकारों ने पहल की है, उसी तरह झारखंड सरकार भी उन राज्यों की तरह ओबीसी आरक्षण देने पर विचार करे। कहा है कि जब देश के दूसरे राज्यों में हो सकता है तो यहाँ झारखंड में क्यों नहीं हो सकता है। अगली बड़ी खबर की बात को तो चार सौ चौवन पुलिस कर्मियों के इलाज के लिए एक दशमलव तीन एक करोड़ स्वीकृत। झारखंड राज्य में तैनात चार सौ चौवन पुलिस कर्मियों के मेडिकल बिल को मंजूरी देते हुए एक करोड़ इकतीस लाख रुपए की स्वीकृति दी गई है। एडीजी मुख्यालय मुरारीलाल मीना की अध्यक्षता में इस बिल को मंजूरी दी गई है। बीते सात फरवरी को कल्याण कोष स्क्रीनिंग कमेटी की बैठक में जवानों के इलाज से संबंधित प्रस्तावित राशि को अंतिम स्वीकृति दी गई। इस बैठक में झारखंड पुलिस मेंस एसोसिएशन अपने जवानों की बुनियादी सुविधाओं से संबंधित बातों को उठाते हुए चौदह फरवरी को जो विशेष बैठक में पारित प्रस्ताव के संबंध में चर्चा की। अगली बड़ी खबर की बात तो पलामू में दो हत्याकांड में सात लोगों को उम्र कैद, अलग अलग मामलों में अदालत ने सुनाया फैसला, दोषियों पर लगाया गया जुर्माना। पलामू जिले में दो अलग अलग मामलों में गुरुवार को अदालत ने सात लोगों को उम्र कैद की सजा सुनाई है। पहला मामला पाटन थाना क्षेत्र में हुई मालुकी प्रजापति की हत्या का था। इस मामले में चार दोषियों को आजीवन कारावास की सजा दी गई है। बीस बीस हजार रुपए जुर्माना लगाया गया है। वहीं चैनपुर थाना क्षेत्र में बाप बेटी की हत्या करने के मामले में तीन लोगों को उम्र कैद दी गई है। इन पर दस दस हजार रुपए का जुर्माना लगा है। अगली बड़ी खबर की बात तो कोडरमा में लड़की से दुष्कर्म कर कुएं में फेंका, शौच के लिए निकली बेटी, दो लोगों ने बनाया शिकार, मां ने गड्ढे में खोज निकाला। कोडरमा में सनसनीखेज मामला सामने आया है। जिले के डोमचांच थाना क्षेत्र के बगरीडी में नाबालिग युवती से पहले दुष्कर्म किया गया, इसके बाद पीड़ित को मरने के लिए कुएं में फेंक दिया गया। बेटी घर से शौच के लिए बाहर निकली थी। काफी देर बाद तक जब वह वापस नहीं लौटी तो मां ने तलाश शुरू की। इस दौरान लड़की कुएं में पड़ी मिली। मां ने ग्रामीणों की मदद से बेटी को बाहर निकाला। पूछताछ में घटना का खुलासा हुआ। गुरुवार को पीड़ित ने अपनी मां के साथ थाने पहुंचकर मामले की शिकायत दर्ज कराई। घटना बुधवार रात करीब दस बजे की है। घर से बाहर निकली लड़की का रास्ते से गुजर रहे दो लड़कों ने अपहरण कर लिया। शोर मचाने से रोकने के लिए जो है लड़की का मुंह बंद कर दिया गया। दोनों ने बारी बारी से जो उसके साथ दुष्कर्म किया। इसके बाद उसे कुएं में फेंक दिया। पीड़ित ने बताया कि घटना को अंजाम देने वाले दो आरोपियों में से एक का जो है मुजफ्फर अंसारी है, वही दूसरे आरोपी को वह नहीं पहचान रही है। लड़की जो है दलित परिवार की है। पुलिस ने मामला दर्ज होने के बाद घटना की जांच प्रारंभ कर दी है। अगली बड़ी खबर की बात तो कोयला घोटाले में ईडी ने दर्ज किया केस। चतरा में सीसीएल की आम्रपाली परियोजना में गड़बड़ी का हुआ था खुलासा, सीबीआई ने की जांच। भारत सरकार के कोयला मंत्रालय के अंतर्गत संचालित होने वाले सेंट्रल कोलफील्ड लिमिटेड सीसीएल की चतरा स्थित मगध आम्रपाली एरिया के आम्रपाली परियोजना से तिरासी दशमलव तिरसठ करोड़ रुपए के कोयला घोटाले में प्रवर्तन निदेशालय ईडी ने केस दर्ज कर लिया है। ईडी ने मनी लॉन्ड्रिंग में यह केस पंजीकृत किया है। सीबीआई के रांची स्थित भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो एंटी करप्शन ब्यूरो में गत सत्रह अगस्त दो हज़ार इक्कीस को दर्ज प्राथमिकी व जांच में आए तथ्यों के आधार पर जो है मामला पंजीकृत किया है। घोटाले का यह मामला करीब सौ करोड़ तक पहुंच सकता है।
तो ये थी आज की झारखंड के टॉप बड़ी खबरें। इसी तरह झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर देखने के लिए आप हमारे चैनल NEWS JHARKHAND चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो आज के लिए बस इतना ही, हमें दीजिए इजाजत, फिर मिलते हैं नेक्स्ट न्यूज में।